अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले और साथ वाले बेल के आइकन पर लाज़ भी क्लिक कर ले ताके हर आने वाली वीडियो के अपडेट आपको बरवक्त मिल सके इस टेकनोलोजी का चलन भी काफी तेजी से बड़ा है कई कमपनियों ने इस टेकनोलोजी का इस्तिमाल करके चेकटबॉट सर्विस शुरू की और अब स्मार्टफोन कमपनिया भी अपने स्मार्टफोन में AI फीचिस को शामिल करने लगी है AI स्मार्टफोन के मार्किट में मोटरोला की एंट्री सैमसंड और गूगल के बाद मोटरोला कमपनी भी अपने एक फोन को AI फीचिस के साथ लॉंच करने की तयारी कर रही है इस फोन का नाम मोटरोला X50 Ultra होगा दरसल मोटरोला चीन में अपनी नई फोन सीरीज लॉंच करने वाली है जिसका नाम मोटरोला X50 है आपको बता दे कि Motorola ने X-Series की स्मार्टफोन को भारत समेट ग्लोबल मार्केट में Motorola X-Series के नाम से लॉंच किया है अब लेने वो ब्रांड के अंदर आने वाली इस स्मार्टफोन कंपनी ने एक नया टीजर लॉंच किया है जिससे पता चलता है कि कंपनी बहुत जल्द Motorola X-50 Ultra को लॉंच करने वाली है इसके अलावा Motorola की टीजर में लेने वो द्वारा स्पॉंसर किया गया F1 का भी दिखाया गया है जो इस बात की और इशारा करता है कि उनका ये फोन एफिक कार जितना तेज पफॉंच करेगा जान देने वाली बात है कि ये टीजर बहरीन में फॉर्मूला 1224 सीजन की शुरुआत से ठीक एक दिन पहले रिलीज किया गया है सैमसंद और गूगल को मिलेगी टककर मोटरोला ने अपने इस टीजर के जरिये जानकारी दी है कि उनका आने वाला ये फोन AI फीचर्स के साथ देब्यू करेगा और यह उनका पहला AI स्मार्टफोन होगा इसका मतलब है कि आप AI स्मार्टफोन की मार्किट में सैमसंद और गूगल जैसी कमपनियों को टककर देने के लिए मोटरोला ने भी अपने कदम आगे बढ़ा लिये है कमपनी ने अपने इस फोन के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि इस फोन के पिछले हिस्से में वीगन लेदर का इस्तिमाल किया जाएगा इस फोन के साइड में पॉवर बटन और वॉल्यूम रॉकर्स दिया जाएगा Company इस phone को black और gray color में launch कर सकती है एक report के अनुसार इस phone में की battery दी जाएगी जो 125W के wired fast charging support और 50W के wireless fast charging support के साथ आएगा Motorola इन दिनों अपना पहला AI artificial intelligence smartphone launch करने की तयारी कर रहा है Chinese social media site Weibo पर post करते हुए Motorola ने अपक्मिंग phone की कुछ जहलक शेर की है अपक्मिंग Moto X50 Ultra Smartphone Formula 1 partnership के साथ पेश किया गया है Motorola के जब से अपक्मिंग Moto X50 Ultra Smartphone की i features को tease किया है Motorola इन दिनों अपना पहला AI artificial intelligence smartphone launch करने की तयारी कर रहा है Motorola का ये phone Moto X50 series का होगा जिसका Ultra Variant i capabilities के साथ आएगा Moto X50 Ultra Smartphone सबसे पहले home market chain में launch किया जाएगा इस phone को tease करते हुए company ने कई features शेर किये है AI features के साथ आएगा Ultra Variant Chinese social media site Rebo पर post करते हुए Motorola ने अपक्मिंग phone की कुछ ज़लक शेर की है अपक्मिंग Moto X50 Ultra Smartphone Formula 1 partnership के साथ पेश किया गया है Company ने post करते हुए बताया है कि ये AI mobile phone है इससे confirm होता है कि Ultra Variant AI features के साथ पेश किया जाएगा Motorola के जब से अपक्मिंग Moto X50 Ultra Smartphone की AI features को tease किया है Social media users इसकी तुलना Samsung Galaxy S24 series के साथ करने लगे है कई media reports में दावा किया जा रहा है कि Moto X50 Ultra को सबसे पहले चीन में लॉंच किया जाएगा ये phone अप्रेल में पेश किया जाएगा Moto X50 Ultra की संभावित खूगिया Moto X50 Ultra Smartphone को लेकर खबर है कि ये Fox Leather Finish और Rectangular Camera Module Design के साथ पेश किया जाएगा रिपोर्ट्स की माने तो phone में की बैटरी और 125W Fast Charging Support के साथ आएगा प्रोसेसर की बात करें तो ये Snapdragon 8 Gen 3 या Mediatic Dimensity 9300 chipset के साथ पेश किया जाएगा Moto X50 series की स्मार्टफोन भारत में Motorola H50 series के नाम से पेश किया सकती है समभब है कि Motorola के इस phone का Global और China Variant अलग अलग specs के साथ पेश किया जा सकता है नई दिल ली Motorola इन दिनों अपना पहला Artificial Intelligence वाला स्मार्टफोन लाँच करने की तैयारी में है Motorola का ये phone Moto X50 series का हिस्सा होगा जिसके Ultra Variant में AI features होंगे Moto X50 Ultra Smartphone सबसे पहले चीनी घरेलू बजार में लाँच किया जाएगा कमपनी ने इस phone की टेस्टिंग करते हुए कई features शेर किये है Ultra Variant Artificial Intelligence features के साथ आएगा चीनी सोशल मीडिया साइट वीबो पर एक पोस्ट में Motorola ने आगामी फोन के बारे में कुछ विचार साजा किये है आगामी Moto X50 Ultra Smartphone का Formula 1 के सहयोग से अनावरं किया गया है कमपनी ने घोशना की की यह एक पित्रम बुध्धिमत्ता वाला मोबाइल फोन है इससे पुष्टी होती है कि Ultra Variant को AI Features के साथ पेश किया जाएगा Motorola ने आगामी Moto X50 Ultra Smartphone के AI Features की घोशना की है सोशल मीडिया यूजर्ज इसकी तुलना Samsung Galaxy S24 सीरीज से करने लगे कई मीडिया आउटलेट्स का दावा है कि Moto X50 Ultra को सबसे पहले चीन में लॉंच किया जाएगा ये फोन अप्रेल में रिलीज होगा Moto X50 Ultra के समभावित स्पेसिफिकेशन जहां तक Moto X50 Ultra Smartphone की बात है ख़बर है कि इसे P.U. Leather Finish और आयताकार Camera Module Design के साथ पेश किया जाएगा रिपोर्ट्स की माने तो फोन में की बैटरी और 125W Fast Charging का सपोर्ट होगा प्रोसेसर की बात करें तो इसे Snapdragon 8 Gen 3 या MediaTek Dimension 9300 चिपसेट के साथ पेश किया गया है Moto X50 Series की स्मार्टफोन भारत में Motorola H50 Series के रूप में लॉंच हो सकते है समभव है कि इस Motorola Phone के Global और चीनी वर्जन को अलग-अलग स्पेसिफिकेशन के साथ पेश किया जाएगा प्लीज लाइच शेर सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल P.K.Technical अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो पहरे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले और साथ वाले बेल के आइकन पर लाज़ भी क्लिक कर ले ताके हर आने वाली वीडियो के अपडेट आपको बरवक्त मिल सके